होली की आप सभी दर्शकों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। ये होली आपके जीवन में ढेर सारी खुशियाँ लेकर आए। आज हम बात करेंगे सरसों के तेल की। देखिए, होली के दिन ग्रहों की पीड़ाओं से मुक्ति पाने के लिए विशेष प्रयोग किए जाते हैं। होली के दिन तमाम तरह के तंत्र मंत्र क्रियाओं से भी मुक्ति पाने के लिए प्रयोग किए जाते हैं। होली की अग्नि का प्रयोग, रंगों का प्रयोग और राख का प्रयोग। लेकिन आज हम आपको खास बातें बताएँगे और वो है सरसों का तेल। कैसे इसका प्रयोग कर कर आप जीवन के हर परेशानियों से बाहर निकल सकते हैं। देखिए, रंगों वाली होली इस बार सोमवार के दिन मनाई जाएगी और एक दिन पहले फाल्गुन पूर्णिमा के दिन holikadahan होगी। तो आपको ये प्रयोग अगर पूर्णिमा तिथि पर करें तो सर्वोत्तम होगा, यानी holikadahan वाले दिन। वैसे तो इस बार भद्रा दिन में एक बजकर तैंतीस मिनट पर ही समाप्त हो जाएगा और पूर्णिमा तिथि रात बारह चालीस तक है। शास्त्र कहता है कि भद्रा रहित पूर्णिमा तिथि में holikadahan करना चाहिए, इसीलिए रात बारह बजकर तीस मिनट से पहले holikadahan होगा, क्योंकि इसके बाद चैत्र मास की प्रतिपदा तिथि शुरू हो जाएगी। और पंचांग के अनुसार 28 मार्च को शाम छः बजकर सैंतीस मिनट से रात आठ बजकर छप्पन मिनट तक दो घंटे बीस मिनट तक holikadahan का मुहूर्त बना हुआ है, जो कि बहुत शुभ है। तो इस समय आप प्रयोग कीजिए, जो भी प्रयोग आप कर सकते हैं। तो holikadahan के दिन बहुत सारे दुर्लभ योग बन रहे हैं, जैसे कि अभिजीत मुहूर्त रहेगा दोपहर बारह बजकर सात मिनट से दोपहर बारह बजकर छप्पन मिनट तक। अमृत काल है सुबह ग्यारह बजकर चार मिनट से दोपहर बारह बजकर इकतीस मिनट तक। ब्रह्म मुहूर्त है सुबह चार बजकर पचास मिनट से सुबह पाँच बजकर अड़तीस मिनट तक। और सर्वार्थ सिद्धि योग है सुबह छः बजकर छब्बीस मिनट से शाम पाँच बजकर छत्तीस मिनट तक। तो अमृत सिद्धि योग भी बना हुआ है सुबह पाँच बजकर छत्तीस मिनट से उनतीस मार्च की सुबह छः बजकर पच्चीस मिनट तक। अब इतने सारे दुर्लभ योग बने हुए हैं तो इस बार का होली का महत्व भी बढ़ जाता है। तो ऐसे में जो तमाम राशि वाले हैं, आप अपनी अपनी राशि के अनुसार होलिका की अग्नि में आहुति दे सकते हैं। हालाँकि हमने टॉपिक रखा है तेल की, उसके बारे में भी जानकारी देंगे। लेकिन जो मेष वाले हैं ना, मानसिक परेशानियों से निजात पाने के लिए गुड़ होलिका की अग्नि में डालिए अपने हाथों से। जो वृषभ वाले हैं, चीनी डालिए होलिका की अग्नि में अपने हाथों से। और मिथुन वाले गेहूँ की बालियाँ और चाहें तो कपूर भी डाल सकते हैं। कर्क राशि वाले आप नौकरी और रोजगार से जुड़ा हुआ शुभ समाचार प्राप्त करने के लिए पलाश की लकड़ी या फिर लोबान डालिए। सिंह वाले आप गुड़ डालकर आहुति दे, पितृदोष समाप्त होगा। कन्या वाले आप अपामार्ग की लकड़ी डाल सकते हैं, कार्य क्षेत्र की बाधाएँ समाप्त होगी, या फिर आप कपूर ही डाल दें।
तुला वालों, आप भी कपूर की आहुति दें, परेशानियाँ समाप्त होगी। वृश्चिक वालों, गुड़ डालिएगा होलिका की अग्नि में। धनु वालों, आप जौ और चना से आहुति दीजिए, भगवान श्रीहरि की कृपा मिलेगी। मकर वालों, आप तिल, काला तिल की आहुति दें, जीवन की सारी परेशानियाँ समाप्त होगी। और कुंभ वालों, आप भी तिल की ही आहुति दें। मीन वालों, आप जौ और चना की आहुति दें, पितृदोष समाप्त होगा, स्वास्थ्य की परेशानियाँ समाप्त होगी। तो आइए अब जानते हैं सरसों के तेल का प्रयोग। देखिए, आपको तो पता है कि सरसों का तेल शनि से संबंध रहता है, रखता है। और जब जीवन में शनि से संबंधित परेशानियाँ ज़्यादा हो, कैसे जानेंगे कि आपके जीवन में शनिदेव कुपित हैं? देखिए, सबसे पहली तो लक्षण है, लक्षण जान लीजिए। पति पत्नी में बहुत दूरियाँ हैं, माता पिता के स्वास्थ्य गड़बड़ हैं, करियर में बहुत परेशानी है, समझ लें आपका शनि गड़बड़ है। क्या करेंगे? एक तो सबके साथ मधुर संबंध बनाएं, दूसरा एक स्टील की कटोरी में इस फाल्गुन पूर्णिमा के दिन शाम के समय, याद रखिए, सरसों का तेल ले लें, अपना फेस उसमें देखिए यानी छाया देखिए, और इसको किसी निर्धन को दे दें कटोरी के साथ ही, या फिर किसी पास के मंदिर में रख दें। शनि देव का मंदिर है, शनि शिला है, वहाँ पर रखाएं, या पीपल के नीचे रख दें तो राहत मिलेगी। तो ये सरसों के तेल का छोटा सा प्रयोग कीजिए ताकि आपकी साढ़े साती ढैया से भी मुक्ति मिले और जीवन के आ रही तमाम समस्याओं से भी मुक्ति मिले। अब होली है मस्ती का, रंगों का, खुशियों का, आनंद का त्योहार। तो इस दिन आप शाम के समय, होलिका दहन के दिन, याद रखिए शाम के समय, रविवार का दिन है। अब आप सोचिएगा पीपल के नीचे कैसे दीपक जलाएं, लेकिन होलिका दहन की शाम जलाया जाता है। पीपल को छूना नहीं है, एक सरसों के तेल का दिया जलाइएगा, प्रणाम कीजिएगा और बिना पीछे मुड़े घर आ जाइएगा। शनि संबंधी दोषों से, पीड़ाओं से मुक्ति मिलती है। होली की अग्नि में थोड़ा सा पीला सरसों जरूर डालिएगा, जीवन के हर कष्ट समाप्त हो जाएंगे। जो भी ज्ञात अज्ञात बाधाएं हैं, कारोबार की समस्याएं हैं, नौकरी की समस्याएं हैं, वो समाप्त हो जाएगी। याद रखिए सरसों डालिएगा, क्योंकि सरसों और सरसों का तेल का विशेष प्रयोग होता है। अगर आपका रोजगार अच्छा से नहीं चल रहा तब एक छोटा सा काम करें, एक नारियल का गोला ले लें, उसमें थोड़ा सा सरसों के दाने या फिर थोड़ा सा सरसों का तेल डालें और उसमें थोड़ा सा आप मीठी वस्तु यानी गुड़ या मिश्री डाल दें, होलिका की अग्नि में डाल दें। गोला यानी सूखा वाला नारियल लीजिएगा और समूचा पानी वाला नारियल नहीं लीजिएगा, वरना ब्लास्ट करेगा, फट जाएगा, आग उड़ेगा। गलत नहीं कीजिएगा, सही से कीजिएगा।
सिंपल तरीके से हमने आपको बताया। अब शाम के वक्त एक हनुमान जी के मंदिर में सरसों का तेल का दिया जला दें या फिर शिव जी के ही मंदिर में जला दीजिएगा, ताकि जीवन की हर परेशानियों से आप मुक्ति पा जाएँ। क्योंकि शिव जी के मंदिर में जब आप सरसों के तेल का दिया जलाएँगे तो उसमें दो लौंग डाल दीजिएगा, विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति होगी और उनसे अपनी मन्नत ज़रूर मांगे। घर के मुख्य दरवाजे पर बाहर की तरफ़ दो मुखा दिया या चार मुखा दिया या फिर एक ही मुखा दिया, जो आपसे सब बन पड़े वही दिया जला दें सरसों के तेल का। चारों तरफ़ दीपक के थोड़ा सा गुलाल डाल दें। आपके घर परिवार पर बुरी नज़र दोष नहीं आएगी, आप सभी सुरक्षित बने रहेंगे। बाद में उस दिया को कहीं साइड में मिट्टी में दबा दीजिएगा। तो छोटे छोटे चीज़ों से जीवन के परेशानियों से आप बचेंगे। अगर आपके घर के आसपास शनिशिला है तो सुबह सुबह स्नान वगैरह करके आप जाकर तेल अर्पित कराइएगा, इससे भी जीवन की परेशानियाँ समाप्त होगी। आप चाहें अगर कोई ना मिले, आप नहीं कर पा रहे हैं कोई काम, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक बात याद रखिए, चूँकि रविवार का दिन है तो सरसों का तेल मत खाइएगा। आप कोई भी तेल खाइए पर सरसों का तेल मत खाइएगा, वरना जीवन में शनिदेव की नाराज़गी बढ़ेगी, परेशानियाँ बढ़ेगी, तो इससे आपको बचना चाहिए। वैसे तो holikadahan के दिन उपटन लगाने का विधान है, अगर आप भी लगाना चाहते हैं तो सरसों का ही उपटन लगाइए। अगर सरसों के दाने नहीं है तो सरसों के तेल, थोड़ा सा दही या सरसों हल्का सा दरदरा पीस कर सब कुछ मिलाकर आप उसका उपटन बना के शहद वगैरह मिला के फिर लगाइए और थोड़ा सा उपटन जो आपने लगाया है शरीर से लेकर होलिका की राख में डाल दें। हर तरह की नकारात्मक ऊर्जाएँ समाप्त होगी, आप स्वस्थ रहेंगे। फिलहाल आपसे ध्यान विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।